नमस्कार, Anb News देख रहे हैं आप। मैं हूं मोहित चौधरी और आप सभी का स्वागत है इस बुलेटिन में। राष्ट्रीय लोकदल के सुप्रीमो और पूर्व केंद्रीय मंत्री चौधरी अजीत सिंह का कोरोना की वजह से निधन हो गया। बयासी साल के चौधरी अजीत सिंह कोरोना से संक्रमित थे। मंगलवार रात तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें गुरुग्राम के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां आज उनका निधन हो गया। ये खबर उनके बेटे जयंत चौधरी ने ट्वीट करके दी। अजीत सिंह बीस अप्रैल को कोरोना से संक्रमित पाए गए थे। आज सुबह छह बजे उन्होंने अंतिम सांस ली। जयंत चौधरी ने कहा कि दुख और महामारी के काल में हमारी प्रार्थना है कि आप सब अपना ध्यान रखें और संभव हो तो घर पर ही रहें और सावधानी जरूर बरतें। इससे देश में सेवा कर रहे डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मचारियों को भी मदद मिलेगी। ये चौधरी साहब को आपकी सच्ची श्रद्धांजलि होगी। प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट कर चौधरी अजीत सिंह के निधन पर दुख जताया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि पूर्व केंद्रीय मंत्री चौधरी अजीत सिंह जी के निधन से अत्यंत दुखी हूं। वो हमेशा किसानों के हित में समर्पित रहे। उन्होंने केंद्र में कई विभागों की जिम्मेदारी का कुशलतापूर्वक निर्वहन किया। शोक की इस घड़ी में मेरी संवेदनाएं उनके परिजनों और प्रशंसकों के साथ हैं। ओम शांति। इसके साथ ही आपको बता दें कि कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा सहित और भी कई बड़े नेताओं ने चौधरी अजीत सिंह के निधन पर दुख जताया है, श्रद्धांजलि अर्पित की है। अजीत सिंह पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के बेटे थे। चौधरी अजीत सिंह ने साल उन्नीस सौ छियासी से अपने राजनीतिक सफर की शुरुआत की थी। उन्नीस सौ छियासी में वो राज्यसभा भेजे गए थे। उन्नीस सौ सतासी से अठासी तक वो लोकदल ए और जनता पार्टी के अध्यक्ष पद की भूमिका निभाई। उन्नीस सौ नवासी में अपनी पार्टी का विलय जनता दल में कर दिया। अजीत सिंह छह बार लोकसभा और एक बार राज्यसभा सांसद रहे। इसके अलावा चार प्रधानमंत्रियों की कैबिनेट में मंत्री रहे। तो वहीं अब चौधरी अजीत सिंह के निधन के बाद उत्तर प्रदेश की राजनीति में भी कई बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। आने वाले दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनावों में चौधरी अजीत सिंह का ना होना पश्चिमी उत्तर प्रदेश को जरूर अखरेगा।
नहीं, बहुत दुख है, ये महामारी है, बहुत सारे लोग इस समय में छोड़कर चले गए हैं, उन सब का भी दुख है। और अजीत सिंह जी एक कदावर नेता थे, उनके जाने का भी बहुत दुख है।
और चौधरी जयंत चौधरी को लेकर जिस तरह की अब स्थिति है, क्योंकि यकीनन वो शोक में है, लगातार उसको लेकर उन्होंने ट्वीट करके जानकारी दी कि किस तरीके से चौधरी अजीत सिंह की जो मृत्यु हो चुकी है, निधन उनका हो चुका है। इन तमाम स्थिति को लेकर ही उत्तर प्रदेश की आगे की राजनीति को लेकर ही हम चर्चा करेंगे। आज की चर्चा में हमारे साथ हिस्सा लेने के लिए संदीप चौधरी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, राजनीतिक विश्लेषक। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर ANB News पर। संदीप चौधरी सर, सबसे पहला कमेंट मैं इसी बात पर लेना चाहूंगा कि आज चौधरी अजीत सिंह हमारे बीच नहीं रहे, कोरोना की वजह से उनका निधन हो गया, क्या कहेंगे सर?
देखिए मोहित जी, सबसे पहले तो मैं चौधरी अजीत सिंह को भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं और परिवार से कहना चाहता हूं कि आप हिम्मत से काम लीजिए।
पूरा देश आपके साथ खड़ा है। और एक मोहित जी, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है जो मैं आपके टीवी के माध्यम से मैसेज देना चाहता हूं कि जब तक सूरज चांद रहेगा तब तक चौधरी अजीत सिंह का नाम रहेगा। और जिस तरीके से उन्हें पश्चिम उत्तर प्रदेश का नेता समझा जाता था मोहित जी, तो मैं आज आपको बता दूं, जिस तरीके से राष्ट्रपति ने भी उन्हें अपनी श्रद्धांजलि दी, प्रधानमंत्री ने भी, और पूरा देश शोकाकुल है, तो उनके लिए मैं केवल ये कहना चाहता हूँ कि हमने सोचा हम ही चाहते हैं आपको, लेकिन अजीत सिंह जी आपके चाहने वालों का तो काफिला निकला। हमने सोचा शिकायत करें खुदा से, लेकिन खुदा भी आपका चाहने वाला निकला। तो जिस तरीके से ऊपर वाले ने, हमारे गॉड ने, भगवान ने, खुदा ने चौधरी अजीत सिंह को अपने पास बुला लिया है, इस चीज की आप अंदाजा लगा सकते हो कि उनके चाहने वालों की ना यहाँ कमी थी ना वहाँ कमी है। एक बहुत बड़ा नाम थे, पश्चिम उत्तर प्रदेश का चेहरा थे। भारतीय राजनीति में आज एक बहुत बड़ी कमी आ जाएगी एक नेता की, जिसकी पूर्ति कर पाना मुश्किल है। और अभी जिस तरीके से सारा भार राजनीति का जो आर एल डी का है वो जयंत चौधरी के कंधों पर आ गया है, तो उन्हें इसको संभालना है और पूरे अपने आर एल डी परिवार को और अपनी पार्टी को मजबूत करना है। अब देखना है किस दिशा में पार्टी बढ़ती है, किस तरीके से लोगों का सहयोग मिलता है और किस तरीके से जयंत चौधरी अपनी पार्टी को लेकर चलते हैं। लेकिन फिलहाल पूरा देश शोकाकुल है, चौधरी अजीत सिंह की कमी सबको खल रही है, गला भर रहा है, बोलने में भी प्रॉब्लम हो रही है, कोई भी आप समझ सकते हैं किस तरीके की वेदना है।
बिल्कुल। वीरपाल राठी जी इस बीच हमारे साथ जुड़ चुके हैं, पूर्व आर एल डी के विधायक हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर ANB News पर। राठी साहब, पहला कमेंट मैं इसी बात पर लेना चाहूंगा, चौधरी अजीत सिंह आज हमारे बीच नहीं रहे, उनका निधन हो गया है, क्या कहेंगे सर?
देखिए, उनके जाने से किसानों की राजनीति को ठेस पहुंची है। देहात में रहने वाले लोगों को बहुत ठेस पहुंची है। उनके जाने से जो क्षति हुई है क्षेत्र और देश को, वो कभी पूरी नहीं की जा सकती। वे एक महान नेता थे और देश के महान नेता चौधरी चरण सिंह जी, जिन्होंने देश को एक दिशा दी, उनके पुत्र थे, उन्हीं के पद चिन्हों पर चल करके चौधरी साहब ने जो अपना विश्वास जनता में और देश में बनाया है, उसकी ऋणी है जनता, हम सब लोग उसके ऋणी हैं। तो हिसाब।
बिल्कुल। संदीप चौधरी जी, मैं आपके पास आना चाहूंगा और सबसे पहले ये समझने की कोशिश करना चाहूंगा कि देश की राजधानी में उनका जो एक स्थान था वो तो सबको मालूम ही है, लेकिन उत्तर प्रदेश की हम बात करें, उत्तर प्रदेश में आपको क्या लगता है कि अब उनके बिना जो राजनीति होगी उत्तर प्रदेश की वो किस तरीके की होगी?
हेलो
जी संदीप चौधरी जी।
बात आप उत्तर प्रदेश मोहित जी, चाहे आप बात दिल्ली की कीजिए, चाहे आप उत्तर प्रदेश की कीजिए, चौधरी अजीत सिंह की कमी हर जगह खलेगी और चौधरी अजीत सिंह के बिना मैं नहीं मानता कि भारतीय राजनीति इस दिशा में बढ़ सकती है।
जी
वो गरीबों की आवाज थे, किसानों की आवाज थे। और आपको बता दूं, जिस तरीके के हमारे देश में पॉलिटिशियन है, जो वी I P culture के लोग हैं, वो वी I P culture के लोग नहीं थे। हर आदमी अपना झोला उठा के उनकी कोठी पर पहुंच जाता था और अपना काम करा के वापस आता था। उनको इस तरीके का नेता माना और समझा जाता था। लोगों के काम करने के लिए वो जाने जाते थे। और सबसे बड़ी बात, जिस तरीके से भ्रष्टाचार व्याप्त है देश की राजनीति में, वो ऐसी राजनीति में लंबे समय तक मंत्री रहे, लंबे समय तक सांसद रहे, बड़े बड़े अहम पदों पर उन्होंने कार्य किया, लेकिन पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ उन्होंने कार्य किया। कभी कोई उनके ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगा। किसी भी तरीके से वो पाक साफ थे और आखिर तक पाक साफ राजनीति करते रहे।
लेकिन सर एक बात और हम थोड़ा समझें कि जिस तरीके से उन्होंने अपनी राजनीति की वो सभी ने देखा कि कैसे वो I I T करने वाले शख्स थे, उसके बाद उन्होंने विदेश में जाके नौकरी की, उसके बाद जब चौधरी चरण सिंह जब उनकी तबीयत खराब हुई तब वो यहाँ आते हैं और उसके बाद अपनी करियर की शुरुआत करते हैं। ये अगर हम पश्चिमी उत्तर प्रदेश की हम खास तौर से बात करें, उनके बिना उस क्षेत्र पर क्या असर पड़ता नजर आएगा सर?
हेलो
जी संदीप चौधरी जी।
देखिए मोहित जी, उनके बिना राजनीति में बहुत ज्यादा असर पड़ने वाला है। आपने देखा होगा, एक तो ये असर पड़ेगा कि जितनी भी पार्टियां हैं, जितने भी बड़े नेता थे, उन सभी के साथ उनके संबंध अच्छे थे और उन्होंने सभी पार्टी के बड़े नेताओं के साथ में काम किया।
बिल्कुल
कभी भी उन्होंने द्वेष भावना से या नफरत की भावना से राजनीति नहीं की। उन्होंने बहुत बड़ा संदेश दिया कि आप पब्लिक के लिए काम करते हो, किसी एक व्यक्ति विशेष के लिए काम नहीं करते हो। इसलिए उन्होंने सभी के साथ काम किया। उनका मकसद था राजनीति में रह के लोगों की सेवा करना। और आज आप जो पश्चिम उत्तर प्रदेश में या जगह जगह शुगर मिल देखते हैं, जब वो उद्योग मंत्री थे उन्होंने बहुत सारे शुगर मिल लगाने का कार्य किया। आज किसान की जो मजबूती है, जो उसका आधार है, गन्ना बना हुआ है, गन्ने को एक तरीके से प्रमोट करने का काम, शुगर मिल लगाने का काम, जो आज आपको एक अच्छा भाव मिलता है किसान को, गन्ने का, वो सारा क्रेडिट पूरे तरीके से चौधरी अजीत सिंह को जाता है। और सबसे बड़ी बात, जिसका कोई सहारा नहीं था, कोई भी आदमी अपना झोला उठा के चौधरी साहब की कोठी की तरफ चला जाता था, अपना काम करा के वहां से आता था। तो इस तरीके के चौधरी अजीत सिंह नेता थे। लेकिन इस बदलते परिप्रेक्ष्य में और बदलती राजनीति में कहीं ना कहीं जिस तरीके से वो पिछला चुनाव हारे, वो एक बड़ा संदेश था।
वीरपाल राठी जी, रुख मैं आपका करना चाहूंगा और आपसे समझने की कोशिश करूंगा कि चौधरी अजीत सिंह के बाद क्या उत्तर प्रदेश की जो किसानों की जो आवाजें हैं वो उतनी कम हो जाएंगी? जो जाट राजनीति एक होती है, जाट नेताओं की आपने देखा कि किस तरीके से बड़े सबसे बड़े चेहरे उत्तर प्रदेश में वो थे, अब उनके बाद क्या जाटों की जो आवाज है क्या वो कमजोर पड़ेगी?
सिंह जी ने कभी जातिवादी राजनीति नहीं की। वे जाटों के नेता नहीं थे, वे किसानों के नेता थे।
जी।
चौधरी चौधरी चरण सिंह जी ने हमेशा कहा, इस देश में किसी नेता ने नहीं कहा, मात्र चौधरी चरण सिंह जी ने कहा कि जाति की बात करना देश के लिए कलंक है।
जी।
और उसी पैटर्न पर चौधरी अजीत सिंह जी ने अपनी राजनीति की शुरुआत की थी। और जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश नहीं बल्कि देश में किसान राजनीति को ठेस पहुंची है, ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश की बात मत करो कि वे जाटों के नेता थे, वे पूरे देश में किसानों के नेता थे।
यकीनन
और आज किसानों को सबसे बड़ी हानि पहुंची है चौधरी अजीत सिंह जी के जाने से। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोगों को नहीं, पूरे देश के लोगों को हानि पहुंची है। जो सिस्टम चौधरी साहब ने दिया हमेशा, अभी संदीप चौधरी जी बात कर रहे थे, इन्होंने कहा कि उन्होंने चीनी मिल स्थापित किए, किसानों में गन्ना क्रांति पैदा की चौधरी अजीत सिंह जी ने, और तमाम जो काम किए जो किसान कभी भूल नहीं पाएंगे उनके एहसान को। आज जो किसान उन्हें याद कर रहा है, चौधरी चरण सिंह जितना प्यार चौधरी चरण सिंह जी को क्षेत्र के लोगों ने दिया, उससे कम चौधरी अजीत सिंह जी को ने दिया। वो एक अलग की बात है कि हम इतने एम एल ए एम पी नहीं जिता पाए, लेकिन प्यार कम नहीं हुआ।
यकीनन प्यार कम नहीं हुआ कि ये तस्वीरें हमने देखी हैं कि किस तरीके से आपने मतदान किसी को भी दिया हो, वोट किसी को भी दिया हो, लेकिन जो प्यार खासतौर पे चौधरी चरण सिंह के परिवार के लिए देखने को मिलता है, आर एल डी पार्टी के लिए देखने को मिलता है, वो यकीनन लोगों की आंखों में देखने को मिलता है। वीरपाल राठी जी, अंतिम कमेंट के रूप में मैं आपके पास आ रहा हूं और ये समझने की कोशिश करूंगा, जैसे नए कृषि कानूनों के खिलाफ पूरे देश में लगातार आंदोलन चल रहा है, पश्चिम उत्तर प्रदेश या उत्तर प्रदेश की हम बात करें, लगातार उसको लेकर संघर्ष किसान कर रहे हैं, क्या लग रहा है कि चौधरी अजीत सिंह के जाने के बाद वो आंदोलन कमजोर होगा? क्योंकि सीधे तौर पर उन्होंने खुले तौर पर कहा था कि मैं किसानों के साथ हूं, नए कृषि कानूनों के खिलाफ हूं।
उन्होंने बहुत ताकत दी थी Kisan Andolan को।
जी।
जब गिरफ्तारी दे रहे थे राकेश टिकैत अपनी, उस समय चौधरी अजीत सिंह जी ने ताकत देने का काम किया था, Kisan Andolan को पुनर्जीवित किया था।
जी,
और तमाम किसान नेताओं में जो राजनीतिक नेता हैं उनमें एक जागृति हुई थी कि आज पश्चिमी उत्तर प्रदेश और देश से कोई नेता आपके साथ खड़ा है। तो उसके बाद इतनी बड़ी जागृति आई थी, वो जागृति में उसी का परिणाम है कि सरकार को पीछे हटना पड़ा था।
बिल्कुल।
आज आज जो ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में किसानों को झटका लगेगा, ये तो सच्चाई है कि उनके जाने से झटका लगेगा, लेकिन हमारे पास महानतम इसी परिवार के दूसरे नेता, तीसरे नेता चौधरी चरण सिंह, चौधरी अजीत सिंह के बाद जयंत चौधरी जी हैं। लोगों को उनमें बहुत ज्यादा विश्वास है, उनमें उनसे भी इतना ही प्यार करते हैं जितना चौधरी अजीत सिंह जी से प्यार करते हैं, जितना चौधरी चरण सिंह जी से प्यार किया क्षेत्र में। और वे भी एक मंझे हुए नेता हैं, उम्र जरूर थोड़ी है लेकिन मंझे हुए नेता के रूप में जयंत चौधरी जी हमको मिले हैं। हमें उम्मीद है कि जो सपने चौधरी अजीत सिंह जी के पूरे नहीं हो पाए अभी, उन्हें जयंत चौधरी जी पूरे करें।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद वीरपाल राठी जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपने विचारों को साझा करने के लिए। तो वीरपाल राठी जी पूर्व आर एल डी विधायक हमारे साथ थे, उन्होंने अपनी बात कही। संदीप चौधरी राजनीतिक विश्लेषक अभी भी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। संदीप चौधरी सर, दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनावों की तैयारियों में लोग जुड़ चुके हैं। पंचायत चुनाव हुए, नतीजे आपने देखे, नुकसान लगातार जो BJP की हम बात करें उनको भी हुआ, बाकी दलों को भी कुछ बढ़त देखने को मिली, लेकिन आर एल डी का आप भविष्य किस तरीके से देख रहे हैं आज के पंचायत चुनावों के नतीजे से और चौधरी जयंत सिंह के जाने के बाद दो हज़ार बाईस में?
देखिए मोहित जी, मैं आपको बताऊं, आर एल डी का भविष्य निसंदेह ब्राइट होगा। और आपको बता दूं, चौधरी अजीत सिंह की कमी मुझे नहीं लगता कि अब पश्चिम उत्तर प्रदेश की जनता जयंत चौधरी को लगने देगी। और जयंत चौधरी काबिल नेता हैं, पब्लिक के नेता हैं, जनता के बीच में रहने वाले नेता हैं, वी I P culture के नेता नहीं है, पैराशूट के माध्यम से जनता के बीच में नहीं आए हैं। और मुझे लगता है उनको बड़े बुजुर्गों के आशीर्वाद की जरूरत है कि जो चौधरी अजीत सिंह की जो कमी है, मुझे लगता है इनका पूरा समाज, पूरा पश्चिम उत्तर प्रदेश, इनके लोग, इनके कार्यकर्ता इनको उस कमी को महसूस नहीं होने देंगे और आर एल डी एक मजबूत और बड़ी पार्टी बनकर के उभरेगी, जिसका नेतृत्व चौधरी जयंत चौधरी करते रहेंगे।
लेकिन एक बात हम समझने की कोशिश करें संदीप चौधरी जी, क्योंकि आप तो परिवार को बहुत लंबे वक्त से आपके तो काफी क्लोज भी हैं, लेकिन साथ में आप कवर भी करते रहे कि किस तरीके से पश्चिमी उत्तर प्रदेश की और उत्तर प्रदेश की जो सियासत रही है, और न सिर्फ पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब हरियाणा तक भी हम देखें तो उनका वर्चस्व चौधरी चरण सिंह के परिवार का यहां तक देखने को मिलता है। क्या क्या वजह आपको नजर आई कि इस तरीके से पार्टी को इतने तरीके से नुकसान झेलना पड़ा, लगातार गिरावट दर्ज की गई?
देखिए मोहित जी, राजनीति में उतार चढ़ाव आते हैं।
संदीप चौधरी जी, मैं आपको बीच में रोक रहा हूं, एक छोटे से हम ब्रेक पर जाएंगे और ब्रेक के उस पार भी चर्चा का सिलसिला लगातार जारी है।
ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਏ।
ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਅਤਿਆਚਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਪੰਡਤ ਪਹੁੰਚੇ, ਆ ਕਰਕੇ ਫਰਿਆਦ ਕੀਤੀ। ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਦਿਲਾਸਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜਾ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਵੋ ਕਿ ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਲਵੋਗੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਇਸਲਾਮ ਧਰਮ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ। ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਨੇ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦੇ ਵਾਰੰਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ। ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਦੇ ਲਈ ਦਿੱਲੀ ਚਾਂਦਨੀ ਚੌਂਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਲੀਦਾਨ ਦਿੱਤਾ। ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਬਾਬਤ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਹਿੰਦ ਦੀ ਚਾਦਰ ਨੇ।
तो ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका सभी का स्वागत है। चौधरी अजीत सिंह अब हमारे बीच नहीं रहे और उनके जाने के बाद उत्तर प्रदेश की जो सियासत है वो किस तरह की दिखेगी, आर एल डी की सियासत है वो किस तरीके से दिखेगी, उसी को लेकर हम चर्चा कर रहे हैं। संदीप चौधरी राजनीतिक विश्लेषक लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। संदीप चौधरी सर, सवाल मेरा यही था कि न सिर्फ पश्चिमी उत्तर प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब तक उनका जो वर्चस्व देखने को मिलता है आज के दौर में भी, क्या वजह आपको नजर आई कि पार्टी को इतना जो डाउनफॉल देखना पड़ा?
देखिए मोहित जी, जिस तरीके से चौधरी अजीत सिंह की राजनीति थी वो कभी भी पश्चिम उत्तर प्रदेश की राजनीति तक सीमित नहीं थे।
जी,
वो हमेशा केंद्र में मंत्री रहे और केंद्र में मंत्री होने का मतलब आप समझते हैं उन्होंने पूरे देश के लिए काम किया।
देश की राजनीति की, यकीनन।
लेकिन लेकिन जिस तरीके से आपने देखा पिछले कुछ चुनाव में पिछले कुछ चुनाव में चुनावी मुद्दे बदल गए, राजनीति का परिप्रेक्ष्य बदल गया, राजनीति कहीं ना कहीं हिंदू मुस्लिम बेस्ड हो गई और पूरे तरीके से डाइवर्ट हो गई। और डाइवर्ट होने का नुकसान ऐसी पार्टियों को उठाना पड़ा जो कोई गरीबों की राजनीति करता था, कोई रोजगार की राजनीति करता था, कोई किसानों की राजनीति करता था, कोई मजदूरों की राजनीति करता था। इसी चीज का जो नुकसान हुआ वो राष्ट्रीय लोकदल को भी उठाना पड़ा। लेकिन ये चीजें नफरत की राजनीति हो, जाति पाति की राजनीति हो, ये लंबी राजनीति नहीं होती, ये शॉर्ट राजनीति होती है। आज की तारीख में आप हिंदुस्तान को देख रहे हैं, पूरा हिंदुस्तान आज शमशान घाट की कगार पर खड़ा है। किसी के माँ बाप गुजर चुके हैं, किसी के बच्चे गुजर चुके हैं, और नतीजा क्या है, सरकार पूरे तरीके से फेल हो चुकी है। तो लोगों को इस चीज का एहसास हो चुका है कि इस तरीके की राजनीति हमें नहीं चाहिए, हमें ऐसी राजनीति चाहिए जहां हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी सुरक्षित हो, सभी के हितों की बात हो। क्योंकि अगर आज हम नफरत की राजनीति करेंगे, मुस्लिम हिंदू से नफरत करेगा, हिंदू मुस्लिम से नफरत करेगा, ये नफरत कल जातियों में बढ़ जाएगी। कल राजपूत जाट से नफरत करेगा, जाट राजपूत से नफरत करेगा, ब्राह्मण बनिए से नफरत करेगा, बनिया पंजाबी से नफरत करेगा। तो नफरत से देश नहीं चलता, देश प्यार मोहब्बत से चलता है। और चौधरी चरण सिंह ने भी प्यार मोहब्बत की राजनीति की है, किसानों की, गरीबों की, मजदूरों की राजनीति की है। चौधरी अजीत सिंह ने भी मोहब्बत की किसानों की राजनीति की है। और सबसे ज्यादा नेता आज चाहे वो किसी भी पार्टी में काम कर रहे हो, सबसे ज्यादा नेता प्रोड्यूस करने वाले, नेता बनाने वाले लोगों में अगर किसी का नाम याद रखा जाएगा वो चौधरी अजीत सिंह का नाम रखा जाएगा। और मैं ये मानता हूं कि चौधरी चरण सिंह और चौधरी अजीत सिंह की जो राजनीति की बागडोर है, आज वो चौधरी जयंत चौधरी के कंधों पर है। और जयंत चौधरी वो समर्थ युवा नेता है जो इस बागडोर को संभाल सकते हैं, इस जिम्मेदारी को संभाल सकते हैं और जनता को और लोगों को, किसानों को, गरीबों को, सबको साथ लेकर के चल सकते हैं।
इस बीच हमारे साथ राजपाल जी जुड़ चुके हैं, आर एल डी के नेता हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर ANB News पर। राजपाल सिंह जी, किस तरीके से आप देखते हैं कि उनका निधन हो चुका है चौधरी अजीत सिंह का, उनके बिना पार्टी की स्थिति आप कैसी देखते हैं, उत्तर प्रदेश की सियासत आप कैसी देखते हैं? हमारा संपर्क उनसे टूट गया, लेकिन संदीप चौधरी, मैं एक बार फिर से रुख आपका करना चाहूंगा। बाईस के विधानसभा चुनाव हैं, उसको लेकर तैयारियां चल रही हैं, उसको लेकर भी मैंने आपसे कमेंट लिया कि किस तरह की स्थिति रहेगी। लेकिन एक लंबी राजनीति की हम बात करें, केंद्र की राजनीति की बात करें, किसानों से जुड़ी हुई हुई जो तमाम तरह के मुद्दे उठाते रहे हमेशा से, और वो ज्यादातर हमने तस्वीरें देखी कि किस तरीके से अब पश्चिमी उत्तर प्रदेश से उठते थे और उनमें कहीं ना कहीं चौधरी परिवार का, चौधरी चरण सिंह के परिवार से जुड़े लोग, उनका समर्थन देखने को मिलता था, किसानों के साथ खड़े मिलते थे। क्या लग रहा है लोकसभा में हम देखें वहां कमजोरी मिलेगी पार्टी को, ना सिर्फ पार्टी को बल्कि किसानों के जो एक उनके कोई ना कोई आवाज उठाने वाला जो पहुंचता है वो कमजोर होंगे?
देखिए मोहित जी, मैं आपको बता दूं, राजनीति में उतार चढ़ाव लगा रहता है। जो आज टॉप पे है वो कल डाउन होगा, जो कल टॉप पे थे वो आज आपको पता है डाउन है। तो ये राजनीति का एक पैरेलल सिस्टम है जो चलता रहता है। और आज अगर चुनाव हार गई है आर एल डी तो कल चुनाव जीतेगी। ये राजनीति में आप तय मान के चलिए, जो नीचे जाता है वही ऊपर आता है। आपने देखा होगा सत्ताएं बदलती हैं फिर घूम के उन्हीं की सत्ता आती है। तो ये बड़ी चीज नहीं है। मैंने आपको बताया जिस तरीके से हिंदुस्तान की राजनीति में न केवल उत्तर प्रदेश में, आपने हरियाणा में भी देखा होगा, आपने पंजाब में भी देखा होगा, आपने जम्मू कश्मीर में भी देखा होगा, किसी भी स्टेट में आप चले जाइए, हर जगह एक दौर था, परिवर्तन का दौर था। लेकिन मुझे लगता है जिस तरीके से ममता बनर्जी ने इस दौर को बदलने का काम किया है, इस दौर को फिर से अंगूठा दिखाने का काम किया है, अब बंगाल से ये परिवर्तन का दौर फिर से हिंदुस्तान में शुरू हो जाएगा।
लेकिन क्या लगता है कि ग्रामीण क्षेत्रों से जुड़े मुद्दे जो हैं, जो किसानों से जुड़े जो मुद्दे हैं, वो कमजोर होंगे और ये लगातार हो रहे हैं? जिस तरीके से हमने देखा कि नए कृषि कानूनों के खिलाफ जिस तरीके से किसान एकजुट हुए, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसान आज भी वहां पर लगातार जुटे हुए हैं, डटे हुए हैं, और भी प्रदेशों के जो किसान हैं वो भी लगातार दिल्ली के बॉर्डर पर डटे हुए हैं। क्या लग रहा है कि उनसे जुड़े हुए जो समस्याएं हैं, उनकी शिकायतें, उनके मुद्दे वो कमजोर हो रहे हैं?
देखिए मोहित जी, किसान और मजदूर के मुद्दे अब कमजोर नहीं होंगे। आंदोलन जितना लंबा चलता है, लंबा चलने के बाद कई बार आंदोलन कमजोर हो जाता है, लेकिन वो कमजोर होने वाला आंदोलन लोगों के दिलो दिमाग में गुस्से के रूप में स्थापित रहता है और फिर वो जनता वोट के माध्यम से अपना नतीजा सामने दिखाती है। और आज की तारीख में ये जो आक्रोश है गरीब का, मजदूर का, किसान का, ये हर आदमी के दिलों में बैठ चुका है, क्योंकि हर आदमी आज अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहा है। कृषि में किसी तरीके की तरक्की नहीं है, रोजगार में किसी तरीके की तरक्की नहीं है, व्यापार डूब रहे हैं, नौकरियां लोगों को नहीं मिल रही है। एक खेती ऐसा साधन जिसको आदमी करके अपना गुजारा करता था, आज खेती और किसानी भी घाटे का सौदा बन चुका है, क्योंकि किसान को टाइम पे उसका भाव नहीं मिलता और वो जो बीज खाद उसमें लगाना चाहता है उनका रेट बहुत ज्यादा हो चुका है, मजदूर उसको नहीं मिलते हैं, मजदूरी बढ़ चुकी है। तो अनेक तरीके की समस्या है जिसको आज किसान फेस कर रहा है। इसीलिए इतने लंबे समय से किसान दिल्ली के चारों तरफ बैठा है, लेकिन किसान की कोई सुनने वाला नहीं है। और आपने देखा होगा जिस तरीके से किसान यूनियन ने आंदोलन का नेतृत्व किया, किसानों की आवाज को बुलंद किया, ये आवाज बंगाल तक पहुंची, किसान नेता बंगाल तक पहुंचे। अब किसान नेता यहाँ क्षेत्रों में काम करेंगे। आने वाले पांच राज्यों में चुनाव है, तो मुझे लगता है जिस तरीके से चौधरी अजीत सिंह और चौधरी चरण सिंह की जो राजनीति रही है, किसानों की राजनीति रही है, किसानों की आवाज बने हैं, किसानों के डेवलपमेंट के लिए काम किया। और चौधरी चरण सिंह ने कहा था कि देश की तरक्की का रास्ता खेत और खलियानों से चलता है।
खेत और खलिहान से, बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि मोहित जी, आने वाला वक्त आर एल डी के लिए और किसानों के लिए अच्छा होगा और जो पूंजीपति लोग हैं, जो भारतीय राजनीति पर कब्जा करके बैठने वाले लोग हैं, उनका अंत होगा।
जयंत चौधरी के लिए क्या चुनौती आप देख रहे हैं, क्योंकि उनके सामने यकीनन बहुत बड़ी चुनौती है। उनके सिर से सबसे बड़ी बात तो उनके पिता का जो साया चला गया, पार्टी की जिम्मेदारी है, अपने परिवार की जिम्मेदारी है, क्या चुनौती आप देख रहे हैं सर उनके लिए?
देखिए मोहित जी, ये बात जरूर है कि चौधरी चरण चौधरी के अजीत सिंह जी की जो कमी है वो पूरी नहीं हो सकती, लेकिन इस बात से भी आप इनकार नहीं किए कर सकते जिस तरीके से आर एल डी के जो झंडा है, आर एल डी के झंडे पर चौधरी चरण सिंह आज तक मौजूद हैं, उसी तरीके से उस झंडे पर चौधरी अजीत सिंह हमेशा रहेंगे और वो आशीर्वाद इस पार्टी को मिलता रहेगा, वो आशीर्वाद जयंत चौधरी को मिलता रहेगा। और आपको बता दूं, जयंत चौधरी अभी राजनीति में नए नहीं है, जयंत चौधरी परिपक्व हो चुके हैं और अपनी पार्टी को अच्छे से चला रहे हैं, सबसे परिचित है, जनता के बीच के वो नेता हैं, सांसद रह चुके हैं, अपनी बात रख चुके हैं, किसानों के मुद्दे उठा चुके हैं। तो जयंत चौधरी को आज बस इतना चाहिए कि वो इसी तरीके से लगातार काम करते रहें और मुझे लगता है कि अगला जो दौर होगा वो जयंत चौधरी का होगा और जयंत चौधरी को लोग इसी तरीके से याद करेंगे, बड़े किसान नेता के रूप में याद करेंगे और जयंत चौधरी हमारी, आपकी और किसानों की उम्मीदों पर खरा उतरने का काम करेंगे।
अब जयंत चौधरी, क्या लगता है कि आपको आर एल डी को कमबैक कर पाएंगे, वापस ला पाएंगे उसी दौर में जो दौर हम देखते थे कि मेरठ, पूरा मंडल मेरठ का, बुलंदशहर हो या फिर मथुरा तक, वो तमाम सीटें चाहे लोकसभा की रही हो या फिर विधानसभा की रही हो, लगातार आर एल डी जीता करती थी। क्या लग रहा है कि उस तरह के दौर को जयंत चौधरी ला पाएंगे?
जी बिल्कुल, मुझे लगता है जयंत चौधरी आर एल डी के लिए एक बहुत अच्छा दौर फिर से लेकर के आएंगे। उनकी दूरदर्शिता, उनके सभी पार्टी के बड़े नेताओं के साथ संपर्क, उनका व्यवहार, बहुत ही व्यवहारिक आदमी है, जनता से मिलते हैं, जनता के बीच में जाते हैं और सबसे बड़ी बात ईगोइस्टिक नहीं है, बहुत सॉफ्ट स्वभाव के हैं, सॉफ्ट स्वभाव के लोग राजनीति में सफल।
बिल्कुल संदीप चौधरी जी, आखिरी कमेंट दस सेकंड आपके पास होंगे। जयंत चौधरी को क्या संदेश होगा, उनके अजीत सिंह के जो चाहने वाले लोग हैं और किसान जो हैं उनके लिए क्या संदेश? आखिरी कमेंट दस सेकंड।
देखिए मोहित जी, मैं तो यही कहना चाहता हूं कि जो चौधरी अजीत सिंह की कमी है वो जनता चौधरी जयंत चौधरी को देने की कोशिश करेगी और जयंत चौधरी को मजबूती से खड़ा रहना चाहिए और परिवार को हिम्मत से काम करना चाहिए। सब लोग जयंत चौधरी की ताकत है और जयंत चौधरी के साथ खड़े हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद संदीप चौधरी जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, अपना कीमती वक्त हमारे साथ इस चर्चा में साझा करने के लिए। तो चौधरी अजीत सिंह अब हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन उनके जाने से यकीनन किसानों को एक बड़ी ठेस पहुंची होगी, बड़ा झटका लगा होगा। लगातार खबरों के लिए देखते रहें Anb News. मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।
कम ब्रेक और ज्यादा खबरों के साथ देखिए A N B news in channel number पर।
खबर चाहे सियासत की हो या सरकार की,
खबर चाहे भ्रष्टाचार की हो या गुनहगार की, दिन भर में क्या रहा देश जगत का हाल, किस मुद्दे ने बनाई किसकी सरकार,
रखते हैं हम सब पर नजर,
पहुंचाते हैं हम हर खबर। हम हैं A N B news. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, A N B Express news on wheels, Tata Sky, Airtel, Facebook page, Instagram, Jio T V, Google Play, YouTube और ऐप स्टोर पर रात नौ बजे A N B news पर आ रही है। धन्यवाद।
गुरु तेग बहादुर सिमरिए।
ਦਿੱਲੀ ਵਿਖੇ ਸਥਿਤ ਹੈ ਨੌਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਅਡੋਲਤਾ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਕ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੀਸਗੰਜ ਸਾਹਿਬ।
ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਲਾਦ ਜਲਾਲੂਦੀਨ ਨੇ ਤਲਵਾਰ ਦਾ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ, ਜਿੱਥੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼ੀਸ਼ਗੰਜ ਸੁਸ਼ੋਭਿਤ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਇਤਿਹਾਸਕ ਸਥਾਨ।
ਦਿੱਲੀ ਵਿਖੇ ਹੀ ਸਥਿਤ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਗਾਥਾ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਰਕਾਬਗੰਜ ਸਾਹਿਬ।
ਭਾਈ ਲੱਖੀ ਸ਼ਾਹ ਵਣਜਾਰੇ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਧੜ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ, ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਰਕਾਬਗੰਜ ਸਾਹਿਬ ਸੁਸ਼ੋਭਿਤ ਹੈ, ਨੌਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਧੜ ਦਾ ਬੜੇ ਹੀ ਸਨਮਾਨ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
न्यूज़ देख रहे हैं।